अप्रेल महीने की शुरुवात के साथ ही मैदानी इलाकों में जबरदस तरीके से जो है वो टेंपरिचर बढ़ता जा रहा है लोगों को गर्मिया परिशान कर रही है लेकिन अपनी इस परिशानी से जो है वो दूर होने के लिए सेलानी जो है वो पहाड़ों का रुक करते हैं और हेमाचीब पर देश के खूबसूरत प्रटक्स धलों पर पहुंचते हैं चादर किस तरीके से यहां पर दिखाई देती है यह रोतांग पास का इलाका है हाला कि रोतांग पास अभी सेलानियों के लिए खुला नहीं है उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा लेकिन यहां पर 10,000 फीट पर पहुंचने के बाद जो है वो सेलानी काफी जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है यह बहुत ही अच्छा और जननत जैसा मौसम है दोबारा बोलिये जननत जैसा मौसम है जननत जैसा मौसम है इसी मौसम के लिए आप लोग यहां पर आना करते हो यह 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 आप क्या कहना है यह 100% enjoying this climate और बेस्ट क्लाइमेट है बंबे में जो गार्मी है few, सफो के शेने, उससे काफी राहत मिल गगे है कि दिल कुछ एकुछ इच्छा है क्या कहना है बहुत अच्छा है ङे दूसरा Stewie जा इधर जाइना चाहिए सब कोрий को किड copies पुला नहीं है? नहीं, रोतांग को देखने के तो बहुत इचा थी सुपव, तो रोतांग पे सबसे हाइस्ट बरफ मिलता है, सब की इचा थी लेकिन वो बन था, वाजूल हुआ थे, लेकिन आएंगे वापस रोतांग देखने के लिए पत्का चाली है, इस तरीके से मौसम क बदलाव जो है, वो देखनी को मिल रहा है, क्योंकि हीट वेव की चेतावनी जो है, वो मौसम विभाद की तरफ से प्लेइन इलाकों में दी गई है, लेकिन यहां पहुंचने के बाद तस्वीर कुछ बदली नजर आती है, जरूर क्यों नहीं है, यहां का मजारा जनरत है, मजारा से कोई कम नहीं है, लेकिन मैं पब्लिक के यह आवान करूँगा कि अपनी थोड़ी जिन्दीगी में है, जरूर करना तो जरूर रही है, तो मजा आएगा. दस्मी ते थी लंगन तो बाद इन रात्यां दा वर्त पूरा हो जानता है, इस वार वर्त दा नोवा दिन ग्याना प्रैलनू है, इन राते दे पहले दिन माशाहल पुत्री दी पूजा कीती जाती. दस्दिये के आज जिन रात्यां दी शुरूरात हो चुकी है, पहले दिन माशाहल पुत्री दी पूजा हो रही है. वाख वाख थावा ते शर्दा अलूम अंदराज मथा टेकरेने, ते माता दा शीरूरात प्राप्त कीता जा रही है. आज तो नरात्यां दी शुरूरात हो चुकी है, तो मंदराज विच जो पगता दी पीड़ा है, वाख वाख थावा ते मंदराज जाके पूजा कीती जा रही है, शर्दा अलूम अंदराज दौरा. सो नो दिन वकवक सुरूपा दी माता दे उनना दी पूजा कीती जा दी.